Hello friends, आज हम बात करने वाले हैं CTET NCERT EVS note से रिलेटेड बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी CTET एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है और वीडियो को आप बिना स्किप किए हुए एक बार लास्ट तक ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में से ही आपके फिफ्टीन नंबर का जो है क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो शुरू होने से पहले एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं। बांस और रस्सी से बने पुल भारत के असम राज्य में पाए जाते हैं। असम राज्य में बारिश बहुत अधिक होती है और कभी-कभी घुटनों तक पानी भर जाता है। अब हम बात करते हैं ट्रॉली के बारे में। यह एक लकड़ी से बना हुआ झूला होता है जो लोहे की रस्सी पर लगी होती है और पुली की मदद से इस रस्सी पर यह सरकता है। चार पांच बच्चे इसमें एक साथ बैठ सकते हैं। अब हम बात करते हैं सीमेंट का पुल। यह सीमेंट ईंटों तथा लोहे के सरियों से बने होते हैं। बल्लम, बल्लम केरल में नदी पार करने के लिए प्रयोग किया जाता है। बल्लम लकड़ी की एक छोटी नाव होती है। ऊँट गाड़ी, राजस्थान में एक जगह से दूसरे जगह आने जाने के लिए ये ऊँट गाड़ी का प्रयोग करते हैं, जो कि रेत में भी ये चल सकती है। अब हम बात करते हैं बैलगाड़ी के बारे में। मैदानी इलाकों के गांव में अक्सर ये प्रयोग में लाई जाती है। जुगाड़, यह आगे से मोटर बाइक जैसी दिखती है पर पीछे से लकड़ी के फट्टों से बनी हुई होती है। घने जंगलों में दिन में भी अंधेरा रहता है और सन्नाटे में भी पंछियों और जानवरों की आवाज़ें सुनाई देती रहती हैं। बर्फ़ पर पैर जमाते हुए ध्यान से चलना चाहिए। ताज़ी बर्फ़ में पैर धंस जाते हैं और अगर बर्फ़ जमी हुई हो तो पैर फिसल भी सकते हैं। उत्तराखंड में ऊबड़ खाबड़ पथरीले रास्ते पाए जाते हैं। पंछियों के कान दिखते नहीं हैं, लेकिन उनके सिर के दोनों तरफ छोटे छोटे छेद होते हैं। यह पंखों से ढके हुए होते हैं और इन्हीं की मदद से पंछी सुनते हैं। छिपकली के भी छोटे छेद जैसे कान होते हैं जो बहुत ध्यान से देखने पर ही दिखाई देते हैं। मगरमच्छ के भी छोटे छेद जैसे कान होते हैं, लेकिन आसानी से ये दिखाई नहीं देते। जानवरों की खाल पर जो डिजाइन होते हैं उनके शरीर पर बाल होने के कारण होते हैं। अब हम बात करते हैं हाथी के बारे में। एक बड़ा हाथी एक दिन में सौ किलो से ज़्यादा पत्ते और झाड़ियाँ खा लेता है। हाथी बहुत कम आराम करता है। हाथी केवल एक दिन में एक दो से चार घंटे ही सोता है। हाथी को पानी और कीचड़ में खेलना बहुत पसंद है, इससे उनके शरीर को ठंडक मिलती है। हाथी के कान पंखे जैसे होते हैं। गर्मी लगने पर हाथी अपने कान हिलाकर अपने कान कानों से ही हवा कर लेते हैं। तीन महीने के हाथी का वजन 200 किलोग्राम के आसपास होता है। अब हम बात करते हैं फ्रेंड्स हाथी के झुंड के बारे में। हाथी के झुंड में केवल हथनियाँ और बच्चे ही रहते हैं। झुंड की सबसे बुजुर्ग हथनी ही पूरे झुंड झुंड की नेता होती है। हाथी के एक झुंड में दस से बारह हथनी और बच्चे होते हैं। चौदह से पंद्रह साल तक के हाथी झुंड में रहते हैं। उसके बाद फिर ये झुंड को छोड़ देते हैं।
हाथी परेशानी आने पर एक दूसरे की हेल्प करते हैं। अब हम बात करते हैं राजस्थान, जोधपुर और खेजड़ली गांव के बारे में। राजस्थान के इस खेजड़ली गांव में खेजड़ी के बहुत पेड़ थे। खेजड़ी गांव के लोग पेड़ों को कटने से बचाने के लिए 300 साल पहले पेड़ों से चिपक कर खड़े हो गए थे। आज 300 साल के बाद भी यहाँ के लोग जो बिश्नोई कहलाते हैं, पेड़ों और जानवरों की रक्षा करते हैं। रेगिस्तान में होते हुए भी यह इलाका इतना हरा भरा है, जानवर बिना किसी डर के इधर उधर घूमते रहते हैं। अब हम बात करते हैं खेजड़ी के बारे में। यह पेड़ रेगिस्तानी इलाकों में खूब पाया जाता है। इसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती। इस पेड़ की छाल दवा के काम में आती है और इसकी लकड़ी में भी कभी कीड़ा नहीं लगता। पेड़ की फलियां सब्जी के काम में आती हैं, पत्तियां वहां रहने वाले जानवर खाते हैं और इस पेड़ की छाया में बच्चे खेलते हैं। अब हम बात करते हैं अनीता कुशवाहा, जो कि चमकता सितारा और गर्ल स्टार के नाम से जानी जाती हैं। चमकते सितारे उन साधारण लड़कियों की असाधारण कहानियाँ हैं जिन्होंने स्कूल जाकर के अपनी ज़िंदगी बदल ली। अब हम बात करते हैं बिहार मुजफ्फरनगर लोचाहा गांव के बारे में। इस इलाके में लीची के पेड़ बहुत पाए जाते हैं। लीची के फूल मधुमक्खियों को लुभाते हैं, इसलिए इस क्षेत्र के लोग मधुमक्खी पालन करके शहद बनाने का काम करते हैं। मधुमक्खी पालन का सरकारी कोर्स भी होता है। अक्टूबर से दिसंबर मधुमक्खी के अंडे देने का समय होता है और मधुमक्खी पालन शुरू करने का उपयुक्त समय भी ये माना जाता है। लीची के फूल फरवरी में खिलते हैं। मधुमक्खी एक बक्से से दस किलो शहद प्राप्त होता है। मधुमक्खी का छत्ता, हर छत्ते में एक रानी मधुमक्खी होती है जो कि अंडे देती है। छत्ते में कुछ नर मधुमक्खी भी होती हैं जो काम छोड़कर और कोई काम नहीं करते, जो एक काम को छोड़ के और कोई काम नहीं करते। छत्ते में बहुत सारी काम करने वाली मधुमक्खियाँ भी होती हैं। यह दिन भर काम करती हैं। शहद के लिए फूलों का रस भी ये ढूंढ के लाती हैं। जब किसी मधुमक्खी को रस मिल जाता है तो वह एक तरह का नाच यानी डांस करती हैं, जिससे दूसरी मधुमक्खियों को पता चल जाता है कि रस कहाँ पर है। काम करने वाली मधुमक्खियाँ इसी तरह से शहद बनाती हैं। छत्ता बनाने का काम भी इन्हीं का होता है। अब हम बात करते हैं बच्चों को पालने का काम भी इन्हीं बेचारी काम करने वाली मधुमक्खियों का होता है। रानी मक्खी तो केवल अंडे देती है। चींटियाँ, दीमक और ततैया। चींटियाँ भी मिलजुल कर रहती हैं। चींटियों का काम बटा हुआ रहता है। रानी चींटियाँ अंडे देती हैं, सिपाही चींटियाँ बिल का ध्यान रखती हैं। काम करने वाली चींटियाँ भोजन ढूंढ के बिल तक लाती हैं। दीमक और ततैया भी समूह में रहते हैं। गांधीधाम, अहमदाबाद, वलसाड़ ये गुजरात में है। कोझिकोड केरल, मड़गांव में, मड़गांव गोवा और लाल मिट्टी। गोवा से केरल तक के रेल के रास्ते में बानवे सुरंगें और दो हज़ार पुल हैं। मलयालम, कोंकणी, मराठी, गुजराती, कन्नड़ ये भाषाएँ। मलयालम में माँ की बड़ी बहन को बलियम्मा कहते हैं, माँ की माँ को अम्मू माँ कहते हैं। केरल में पानी के इधर से उधर जाने के लिए फेरल फेरी का इस्तेमाल किया जाता है। आंध्र प्रदेश में लोगों का एक समूह विशेष कैंप लगाता है। इस कैंप के द्वारा कम उम्र की शादीशुदा लड़कियों को फिर से स्कूल भेजने में मदद की जाती है। कबड्डी खेल में छेड़गुड़ू, हुतुतु, हा do do छू, किट किट कबड्डी की आवाज़ें ये सभी निकाली जाती हैं। कर्णम मल्लेश्वरी, कर्णम मल्लेश्वरी आंध्र प्रदेश की रहने वाली एक वेट लिफ्टर हैं।
अब वह 130 किलोग्राम तक वजन उठा लेती हैं। भारत के बाहर कर्णम मल्लेश्वरी ने उनतीस मेडल जीते हैं। इनके पिताजी पुलिस में हवलदार हैं। उत्तराखंड में पहाड़ों के बीच में फूलों की घाटी स्थित है। अब हम बात करते हैं मधुबनी के बारे में। बिहार में मधुबनी नाम का एक जिला है। त्योहारों एवं खुशी के मौक़ों पर वहाँ घर की दीवारों पर और आंगन में खास तरह के चित्र बनाए जाते हैं। यह चित्र पिसे हुए चावल के घोल में रंग मिला करके बनाए जाते हैं। इन रंगों को बनाने के लिए नील, हल्दी, फूल, पेड़ों के रंग आदि का इस्तेमाल किया जाता है। इन चित्रों में इंसान, जानवर, पेड़, फूल, पंछी, मछलियाँ आदि जीव जंतु साथ में बनाए जाते हैं। उत्तर प्रदेश में कचनार के फूलों की सब्जी बहुत बनाई जाती है। केरल में केले के फूलों की सब्जी प्रसिद्ध प्रसिद्ध है। महाराष्ट्र में सहजन के फूलों के पकौड़े बनाए जाते हैं। गुलदावरी जीनिया से रंग भी बनाए जाते हैं। उन रंगों से कपड़ों को रंगा जाता है। उत्तर प्रदेश का कन्नौज जिला इत्र के लिए मशहूर है। उत्तर प्रदेश के कन्नौज जिले में फूलों से इत्र, गुलाब जल और केवड़ा तैयार किया जाता है। डेरा गाजी खान पाकिस्तान में है। मिट्टी में गोबर मिलाने से मिट्टी में कीड़ा नहीं लगता है। लकड़ी को दीमक से बचाने के लिए नीम व कीकर की लकड़ियाँ फ्रेम बनाकर बिछा दी जाती हैं। सोहना गांव हरियाणा। सोहना से दिल्ली जाने में रास्ते में गुड़गांव मिलता है। पानी को साफ़ करने का सबसे अच्छा तरीका है पानी को उबाल लेना। बेलवनका गांव कर्नाटक में है। जुलाई के महीने में प्याज उगाने का काम शुरू होता है। खूंटी की मदद से खेत की मिट्टी को नरम किया जाता है। कर्नाटक में हल को कुरेगे कहा जाता है। कुछ पौधे बिना बोए खेतों में अपने आप ही हो जाते हैं, जिन्हें खरपतवार कहते हैं। खरपतवार को खेतों से निकालना ज़रूरी होता है, नहीं तो सारा खाद पानी खरपतवार ही ले लेते हैं और फसल कम होती है। अगर प्याज को समय से न खोदा जाए तो वह ज़मीन के अंदर ही सड़ जाएगी। कर्नाटक में हंसिया को इलगे कहा जाता है। अब हम बात करते हैं गिजू भाई बधेका के बारे में। गिजू भाई भारत के गुजरात में रहते थे और वह बच्चों के लिए मज़ेदार किस्से, कहानियाँ और पत्र लिखा करते थे। अब हम बात करते हैं पंछियों के बारे में। कलचिड़ी इंडियन रोबिन पंछी। कलचिड़ी के घोंसले में पौधे की नाजुक टहनी, जड़ें, ऊन, बाल, रुई ये सब बिछा होता है। कलचिड़ी की चोंच अंदर से लाल होती है। कलचिड़ी छोटे छोटे कीड़े खाती है। कोए कोए के घोंसले में लोहे के तार और लकड़ी की शाखाएं जैसी चीज़ें भी होती हैं। कोयल अपना घोंसला नहीं बनाती। कोयल कोए के घोंसले में अंडे देती है। कौवा अपने अंडों के साथ कोयल के अंडे भी सेता है। कभी कभी कोयल कौवा के अंडों अंडे को फेंक देती है और अपने अंडे उसमें रख देती है। कौवा पेड़ की ऊंची डाल पर घोंसला बनाता है। फाख्ता कैक्टस के कांटों के बीच या मेहंदी के मेड़ पर यह घोंसला बनाता है। गौरैया अलमारी के ऊपर आईने के पीछे ये घोंसला बना लेती है। कबूतर पुराने मकान या खंडर खंडर में घोंसला बनाते हैं। बसंत गौरैया गर्मियों में पेड़ों में टुक टुक करते रहते हैं और पेड़ों के तने में गहरा छेद बना के उसमें अंडे देते हैं। दर्जन चिड़िया अपनी नुकीली चोंच से पत्तों को सी लेती है और उसके बीच की बनी थैली को अंडे देने के लिए तैयार करती है। शक्कर खोरा यह किसी छोटे पेड़ या झाड़ी की लटकती डाली पर अपना लटकता हुआ घोंसला बनाती हैं। शक्कर खोरा अपना घोंसला बाल, बारीक घास, पतली टहनियाँ, सूखे पत्ते, रुई, पेड़ पेड़ की छाल के टुकड़ों, मकड़े के जाले और कपड़ों के चीथड़ों से अपना घोंसला बनाते हैं। अब हम बात करते हैं नर बीवर पंछी के बारे में। अपने अपने ये घोंसले अलग अलग बनाते हैं। मादा बीवर पंछी नर के बनाए हुए घोंसलों को देखती है और उसमें से जो उसको सबसे अच्छा घोंसला लगता है उसमें अंडे देती है।
पंछी केवल अंडे देने के लिए घोंसला बनाते हैं। जब अंडों से बच्चे निकल जाते हैं तो वो घोंसला छोड़ के ही भाग जाते हैं। घोंसला छोड़कर पंछी अलग अलग जगहों पर चले जाते हैं, जैसे पेड़, ज़मीन और पानी में। जानवरों के बारे में अब हम आपको फोर्थ क्लास के EVS के NCERT के नोट्स बताने वाले हैं। गाय गाय के दांत पत्तों को काटने के लिए छोटे होते हैं, घास चबाने के लिए पीछे के दांत और चपटे और बड़े होते हैं। बिल्ली के दांत नुकीले होते हैं जो मांस फाड़ने और काटने के काम में आते हैं। अब हम बात करते हैं सांप के दांत। सांप के दांत भी नुकीले होते हैं, पर वह अपने शिकार को चबाकर नहीं खाते, बल्कि बल्कि पूरा निकल निकल के खाते हैं। हाँ, गिलहरी के दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं, क्योंकि गिलहरी के दांत काटने और कुतरने के कारण हमेशा घिसते रहते हैं। पर्यावरण शिक्षा केंद्र अहमदाबाद में है। गंदा पानी पीने से दस्त और हैजा हो सकता है। दस्त या उल्टी में शरीर का बहुत सारा पानी बाहर निकल जाता है, इसीलिए पानी की कमी को पूरा करने के लिए थोड़ी थोड़ी देर में पानी को पीते रहना चाहिए। कर्नाटक होलगुंडी गांव, बच्चों की पंचायत भीमा संघ होलगुंडी गांव, नल्लामंडा नल्लामड़ा आपका आंध्र प्रदेश में, बाजार गांव महाराष्ट्र में। घास की जड़ें बहुत मजबूत होती हैं, इन्हें खुरपी से ही खोद के निकाला जा सकता है। घास का पौधा जितना ज़मीन के ऊपर होता है उससे कहीं ज़्यादा ज़मीन के अंदर ये फैला हुआ होता है। बरगद के पेड़ की लटकन उसकी जड़ें होती हैं, वे टहनियों से निकलती हैं और बढ़ते बढ़ते ज़मीन के अंदर चली जाती हैं। बरगद की लटकन वाली जड़ें मजबूत खंभों की तरह पेड़ को सहारा देती रहती हैं। आप कोई हरा पेड़ नहीं काट सकते, भले ही उसे आप ही ने क्यों न लगाया हो। पेड़ काटने के खिलाफ कानून है, अतः इसके लिए सरकारी दफ्तर से लिखित में नकल लेनी पड़ती है। रेगिस्तानी ओक पेड़, रेगिस्तानी ओक पेड़ ऑस्ट्रेलिया के रेगिस्तान में पाया जाता है। इसकी लंबाई, इसकी ऊंचाई 11 से 12 फीट होती है और पत्तियां बहुत ही कम होती हैं। इस रेगिस्तानी ओक पेड़ की जड़ें 200 से 300 फीट की गहराई तक चली जाती हैं, जब तक कि वे पानी तक न पहुंच जाए। रेगिस्तानी ओक पेड़ के तने में पानी जमा होता रहता है। जब कभी इस इलाके में पानी की कमी होती है तो वहाँ के लोग इसके तने के अंदर पतला सा पाइप डाल करके पानी को निकाल लेते हैं। अब हम बात करते हैं बिहू का त्यौहार। बिहू का त्यौहार असम में चावल की नई फसल कटने पर मनाया जाता है। भेलाघर असम में घास और बांस से बना हुआ घर होता है। उरुका बिहू से पिछले दिन की शाम होती है। बोरा व चेवा चावल के दो प्रकार हैं जो पकने के बाद चिपचिपे हो जाते हैं। इसे असम में खाया जाता है। चेवा चावल ताओ कड़ाही में ताओ कड़ाही को आग में रखकर उसमें पानी उबालेंगे और भीगे हुए चावल से भरी हुई कढ़ाई इस पर रख देंगे तथा उसे केले के पत्तों से ढक देंगे। थोड़ी देर बाद चेवा चावल खाने के लिए तैयार हो जाते हैं। असम में चाय के साथ पेठा दिया जाता है। पीठा जो है बना हुआ केक है जो भारत के असम, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में ज़्यादा खाया जाता है। बिहू त्यौहार में औरतें पीले रंग के कपड़े पहनती हैं, लड़कियां रंग बिरंगी मेखला चादर पहनती हैं। भात सुक्तो चावल और रसे वाली सब्जी को कहते हैं। पोचमपल्ली जिला आंध्र प्रदेश में, इस जिले के अधिकतर लोग बुनकर हैं, अतः इस बुनाई को पोचमपल्ली के नाम से जाना जाता है। कुल्लू की शॉल, मधुबनी पेंटिंग, असम की सिल्क, कश्मीरी कढ़ाई। मलयालम में चिट्टप्पन को पिता का छोटा भाई और कुंजमा पिता के छोटे भाई की पत्नी को कहा जाता है। केरल में मसालों का बगीचा है। लेफ्टिनेंट कमांडर वहीदा प्रेम लेफ्टिनेंट कमांडर वहीदा प्रिज्म जो हैं पहली महिला जिन्होंने पूरी परेड की कमान संभाली। गन्ना मंडी गांव राजौरी जम्मू कश्मीर में है। जब परेड होती है तो पीछे की चार टुकड़ियां चलती हैं। पूरी परेड में छत्तीस निर्देश देने होते हैं। स्किटपो पुल लद्दाख का एक गांव है। लद्दाख में माँ को आमाले, पिता को बाबाले, बाबा को मेमेले कहा जाता है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.